नमश्कार दोस्तो सुआखओ रहे हैं थीक्स वीज़ विडिश चनल में, और जैसा कि आप जानते हैं किjen आफ गर बाद करेंगे टेक्स फंक्शन की, क्या क्या टेक्स फंक्शन होते हैं और क्सकी तरीक हते हैं तो जान लेते हैं , पहरे, यह इसे फंक्शन होते हैं तो वो data alpha numeric होना चाहिए तब ही उसका use ज्यादा होता है वो functions किस तरीके के होते हैं वो होते है find, exact, trim, lower, mid, upper तुछलिए आप जान देए किसे practical कैसे use कर सकते हैं यहाँ पे मैंने एक file upload कर रहा किये जिसमें employee code, first name, last name और salary है अगर आप यहाँ से देखें employee code बन रहा है company के नाम से उसके बाद उसके department, fin मतलब finance, adm मतलब admin, hrm, mis, okay और उसके बाद एक 4 digit का quote है, okay तो इन formula को हम इसके साथ use करके देखेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें new column के साथ यह use करना होता है, okay तो मैं new column पे click करता हूँ, और मालेज़े मुझे सिर्फ यह company name निकालना, यानि starting के 3 character तो देखें आप जो formula होते हैं, वो same excel के ही तरह चलते हैं, अगर आपका excel formula का जो base है, वो अच्छा है तो आप normally से सीख जाएंगे, otherwise आपको थोड़ा सा time रख सकता है तो देखें, हमें left side से 3 character निकालना है, company name के लिए, तो सबसे पहले हम यहाँ पर column कान देते हैं, मैं left देते हैं, उसके बाद मैं left सी formula यूज़ करूँगा, यह कह रहा है, text कौन सा है, तो हम column name type करेंगे, employee code, ओके, उसके बाद कॉमा और number of characters है, कितने character आपको इमां से pick कर र देखेंगे, column का नाम देए, तो हमें right, क्योंकि मैं right formula कर रहा हूँ, equal to right, bracket open, text है मेरा, employee code यहाँ पर भी, मैंने tab दबाया, comma, अब मेरा code है, वो चार डिजिट का है, 1234, तो मैं यहाँ four type करूँगा, bracket बंद करूँगा, enter, देखें, सारे code आ गए है, अब मालीज़े मुझे का department यूज करना, यानि कि MIS, HRM, Finance, okay, तो इसको देखेंगे, कैसे करते हैं, हम new column पे जाते हैं, और यहाँ पे हम mid formula यूज करने वाला है, तो मैं mid ही दे देता हूँ, column का नाम, और mid formula मैंने यूज करा, यह कर रहा है, text, text है मेरा employee code, comma, देखें, starting position, starting position, देखें हमें, जहाँ से department का name start हो रहा है, यानि 1, 2, 3, 4, और 5, तो 5 से start हो रहा है, comma, कितने character, F, I, N, तो 3 character, okay, इसका मतलब हो गए, 5th character से उठाएगा, यानि F से उठाएगा, और 3 character, यानि F, I, N, उसी तरीके से नीचे आ जाए, तो A उठाएगा, और ADM इस तरीके से, sequence चलेगा, हम से कर देते ह हैं, तो देखे, सारे जितने भी department हैं, उनके नाम आ चके हैं, तो देखे, इसके साथ हम देख लेते हैं, upper और lower formula को, okay, मानलेजी देखे, यह है proper case, okay, जिसमें पहला letter capital होता है, उसके बद सारे lower में होता है, तो मानलेजी मुझे इससे बदलना है, upper में, तो मैं new column करूंगा, और नाम देता हूँ, upper, equal to, और formula भी मैं यूज़ कर रहा हूँ, upper, text कौन सा है, first name, okay, इस बार हम first name के साथ जाते हैं, bracket बंद और enter, तो दीके सारे जितने भी, यहाँ पर first name देखो, सारे-सारे upper उसमें आ गए है, अब हम एक बार lower भी चेप कर लेते हैं, तो मैंने new column पे क्ल bracket बन, तो दीकिए, मैं यह जो formula है, उसी तरीके का मैं column मिसले दे रहा हूँ, कि हमें पता चले कि यहाँ पे हम कौन-कौन से formula यूज़ करना सीख रहे हैं, चुलिए, अब हम देखते है, concatenate, okay, तो मैं यह करा, concatenate equal to concatenate, okay, तो दीकिए, concatenate क्या करता है, कितनी भी दो string को add टाल दीकिए, तो मैं आता हूँ, मुझे first name add कराना है, और first name add कराना है, और मुझे कराना है last link, ओके, देखे, यह मैंने इसमें करा दिया है, देखे, इसमें space नहीं है, इसमें हम सिर्थ 2 string दे सकते हैं, तो इसी में देख लेता है कि माले ज़ी मुझे first name चाहिए, और उसके अमित लिखा आएगा उसके साथ-साथ यहां पर स्पेस भी आ चुक है वह को दिखनी रहा है उसके लिए फॉर्मला लगाते हैं न्यू कॉलम पर लेंथ का ओके तो इस लेंथ हमें बताएगा कि इस कॉलम की लेंथ कितनी है तो कौन केट है हमारा जो कॉलम है यह वाला इसमें वह रिमूव करने तो उसके लिए हम यूज करते हैं तो मैं न्यू कॉलम पर जाता हूं और ट्रिम फॉर्मले यूज करता हूं ओके और यह था कॉन केट बाकेट बंज और एंटर है तीक है अब यह देखने में पता नहीं लग रहा है लेकिन मैं इस लेंद फॉर्मले पर जाओं और इसमें जो कॉन केट है उसके जिए का मैं ट्रिंग देता हूं इसकी यह वाला तो देखिए यह जो आठ था वह चार हो चुका है ठीक है और इसके बाद हम यूज कर सकते हैं एक्जैक्ट फॉर्मॉला यह क्या करता है मैच करता है यह तुनों अधाट है कि नहीं देखिए जो यह वाला कॉंट केटिमेट था मारा इसमें कुछ स्पेसिस थे और इस वाले में स्पेसिस नहीं थे तो यह भी परीखाय चेक करने का तो इसमें हम देख लेंगे यूज करके एक्जैक्ट फॉर्मॉला ओके तो एक्जैक्ट क्या करेगा दोन यहां पर मैच कराते हैं तो यह नहीं बता रहेगा यह false है सारी ठीक है क्योंकि यहां पर यहां पर नहीं थे और इसके बाद हम एक और देख लेते हैं जो कि है find यह बहुत जादा यूज होता है टेक्स्ट के लिए तो इसलिए हमां बात करते हैं find की find find text क्या करना है यह के sensitive होता है क्या नहीं कि अगर आप capital दे रहें तो capital दिखेगा और आप lower देखने है तो यह lower देखेगा जिए इसको आप double code के साथ देंगे तो मैं देता हूँ मैं देता हूँ आई ओके small i फिए double code से 1, within text तो हम first name देख रहे हैं first name starting position 1, 0 यह कह रहा है not found value अगर नहीं मिलती है तो आपे क्या लिखा रहा जाए तो मैं कहरा हूँ आप जियू लिखा आजाए मैं अंटर मालता हूँ देखे थ्री नमबर पर कह रहा है तो am i small i यहां पर था तो यह 3 पर आगया उसी पर किसे 2 वाला देख लेता है h i और उसके अलावा जितने भी हम paste ने दिखाया है zero देखे इसके अलाव भी कुछ formula है जो important है लेकिन अभी हम starting cover कर रहे हैं तो इन में जो कुछ main formula है जो हम अक्सर use करते हैं text के लिए मों मैंने बता दी हैं और अकर 3-4 formula ऐसे हैं जो और use होते हैं उनको भी हम देख लेंगे जैसे से हम आगे बढ़ते हैं तो आज के लिए अतना है और अगर आपको फाइल चाहिए use करने के लिए तो description पर जा कि आप इस फाइल को download कर सकते हैं एक link के through तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो please like or comment कीजेगा so wait कीजेए अपानी next वीडियो का और अपना साथ हमार स अगर अगर की